मोहपा शहर में धड़ल्ले से अवैध रेती तस्करी शुरू है, जिसकी ओर राजस्व विभाग का ध्यान नहीं है। शहर में जगह जगह रेत का ढेर दिखाई दे रहा है। रेत की तस्करी करने वाले माफियों पर किसी की मेहरबानी है, यह समझना कठिन है। सरकार की ओर से अब तक किसी भी रेत घाट की नीलामी नहीं की गई है। बावजूद इसके रेत की तस्करी जोरों से चल रही है। राजस्व विभाग द्वारा न मात्र कार्रवाई किए जाने से रेत माफियों में कानून का कोई असर नहीं दिखाई दे रहा है। nagpur जिले के सावनेर तहसील के खापा तथा आसपास के परिसर में रेत का उत्खनन जारी है। कुछ दिनों पूर्व शहर में अवैध रूप से जमा की गई रेत पर कार्रवाई की गई, लेकिन अब तक इस रेत को ठिकाने नहीं लगाया गया। एक रॉयल्टी के नाम पर 10 से 20 ब्रास रेती मोहपा शहर में आने की जानकारी है। रेती विक्रेताओं ने यह रेत शहर के अलग अलग जगह पर जमा कर रखी। इसमें राजस्व विभाग की कोई कार्रवाई करता नजर नहीं आ रहा है। विक्रेताओं के पास कितने ब्रास का रेती का लाइसेंस व कितने ब्रास रेती है, इसकी ओर विभाग को ध्यान नहीं है। 8 दिसंबर को उप विभागीय अधिकारी अतुल म्हेत्रे ने अवैध रूप से रेती का परिवहन करने वाले ट्रैक्टर पर कार्रवाई की, जिससे रेती माफियों में खलबली मची है। जिनके पास अवैध रेत जमा है, उनकी जांच कर रेती मालिकों पर कार्रवाई किए जाने की बात उन्होंने कही, लेकिन नियमित रूप से कार्रवाई न किए जाने से रेती तस्करों के हौसले बुलंद हो गए हैं। INBCN NEWS के लिए मोहपा से राहुल आंचनकर की रिपोर्ट।